दोस्तों, जैसा कि उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी ने आज BA21 का जो रिज़ल्ट निकाला है फर्स्ट ईयर का, उसमें काफ़ी जगह पर एरर दिखाया गया है, ठीक है। एरर का मतलब ये है कि कहीं पर थ्योरी के मार्क्स नहीं चढ़े हैं, कहीं पर थ्योरी के मार्क्स जीरो चढ़ गए हैं, ठीक है, जिसके वजह से आपके जो रिज़ल्ट का स्टेटस है वहाँ पर एनसी दिखा रहा है, ठीक है। तो यह किस वजह से होता है आज इस हम इस वीडियो में समझ लेंगे। अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बाकी अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसमें क्या है, देखिए मान लीजिए जो आपको सामने ये रिजल्ट दिख रहा है, ठीक है, किसी भैया का है, उनके उसमें क्या हुआ है कि जैसे कि हम इसमें देखें पढ़ें तो डिस्क्रीट मैथमेटिक्स है एम टी ज़ीरो वन, तो इसमें देखेंगे उन्होंने क्या करा है, उन्होंने एग्ज़ाम दिए हैं, एग्ज़ाम दिए हैं, पर क्या हुआ यहाँ पर क्या हुआ कि वहाँ पर उनके जो थ्योरी के मार्क्स हैं वह वहाँ पर नहीं चढ़े हैं। और वहाँ पर क्या हुआ, और देखो असाइनमेंट के मार्क्स तो दिखा रहा है कि पंद्रह में से कितने मार्क्स आए हैं, ठीक, लेकिन जो थ्योरी के मार्क्स हैं वे वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर ब्लैंक आ गया है, जिसके वजह से आगे देखो वहाँ पर एनसी लिखा आ गया, एनसी, ठीक है। और ऐसे ही क्या है, ऐसे ही आप देख लीजिए calculus and differential equation M T zero two, ठीक है, जिसमें मैक्सिमम नंबर आपके लिखे हुए हैं और थ्योरी के जो सॉरी ये नहीं, इसके नीचे वाला देखते हैं, इसके नीचे वाला coordinate geometry and mathematical programming M T zero three, इसमें देखिए मैक्सिमम मार्क्स लिखे हैं लेकिन मार्क्स ऑब्टेन थ्योरी में वह नहीं लिखे हैं, ठीक है, और इसके वजह से आगे देखेंगे तो रिजल्ट स्टेटस में एनसी दिखा रहा है। तो इसको सही कैसे करें ये मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि कई स्टूडेंट्स के आ, कमेंट आए हैं, तो मैं इसमें देखो घबराने वाली कोई बात नहीं है, ये सब क्या होता है टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से होता है, क्योंकि देखिए रिजल्ट वहां से आउट हो रहा है तो कभी कुछ ना कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हो जाती है जिस वजह से ये नंबर शो नहीं होते हैं। ये घबराने वाली बात नहीं है, आपको इसमें बैक नहीं देनी होगी, क्योंकि देखिए ना आप जब एग्जाम देते हैं तब वहाँ पर आप सिग्नेचर करते हैं, हर एक पेपर को देने के बाद आप एक सिग्नेचर करते हैं, सिग्नेचर करने के बाद आपका एक प्रूफ रहता है कि आपने वो पेपर दे रखा है, ठीक है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए आपको उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी के हेल्पलाइन नंबर zero five nine four six two eight six triple zero पे आपको क्या करना पड़ेगा, कॉल करना पड़ेगा, उन्हें बताना पड़ेगा कि मेरे यहाँ पर नंबर नहीं चढ़े हैं बल्कि मैंने एग्ज़ाम दिया था। तो वह क्या करेंगे, वहाँ पर आपका जो एनरोलमेंट नंबर लेंगे, उसके बाद वह वहाँ से आपका ये जो रिज़ल्ट है इसको सही करवा देंगे। और मेरे ख्याल से वो टाइम जो है एक महीने से कम ही टाइम लगेगा कि जिसमें आपका रिज़ल्ट सही हो जाएगा। ऐसी घबराने वाली कोई बात नहीं है। बाकी ये सत्तर में से पच्चीस नंबर जो है, पच्चीस नंबर में पास होते हैं। अब जिनके चौबीस आए हैं, एक नंबर से रह गए, उनकी बैक लग गई है, ठीक है। अब ये किस वजह से लगी, अब ये तो नहीं कह सकते, ठीक है, कि क्या रीज़न था, क्या किस वजह से चौबीस नंबर आए। और बाकी आप समझ गए होंगे इसके लिए आपको क्या करना है। इसके लिए आपको उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी जो हल्द्वानी में है, जो कहीं पे पास में है, वो वहाँ जा सकते हैं, वहाँ जाके खुद अपने आप करवा सकते हैं। नहीं तो आप हेल्पलाइन नंबर zero five nine four six two eight six triple zero पे कॉल करके आप बता के वहाँ से सही करवा लें, ठीक है। वो हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि आपका प्रूफ वहाँ पर साइन, जब रिजल्ट, जब वो पेपर होते तो आपका प्रूफ वहाँ पर है कि हाँ ये उपस्थित थे, इन्होंने अपना पेपर जो है कॉपी दी है, ठीक है। और दूसरी चीज़ क्या है कि मान लीजिए कि इसमें अगर नंबर पे नहीं लगता है तो आ, उनका एक मेल आईडी है examination examination at the rate U O U dot A C dot in, इस पर भी आप मेल करके आ, पता कर सकते हैं। नहीं तो आप क्या करिए, चैनल के उसमें जाइए, चैनल जो है agye earthamatics हमारा, उसमें आप जाएंगे, नीचे की तरफ देखेंगे तो वहां पर लिखा है एक वीडियो होगी uou कॉन्टैक्ट नंबर। अब आप उसमें दस बजे से लेकर शाम के चार, तीन या चार बजे तक आप कॉल कर सकते हैं, क्योंकि वह कॉन्टैक्ट नंबर uou ने अपनी साइट पर प्रोवाइड करवा रखे हैं, ठीक है। आप वहां भी देख सकते हैं। आपको जहां बाकी आ, ये इसका solution हो जाएगा, एक महीने से कम ही टाइम लगेगा जिसमें ये सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगले जो आपकी है, अब अब मान लीजिए किसी की एनसी लग गई है, वो क्या करे, एनसी जिनकी लग गई है, क्योंकि अब बैक एग्जामिनेशन जो डेट है वह आगे बढ़ चुकी है, ठीक है, बैक थ्योरी डेट जो है वह आगे बढ़ चुकी है, तो आप तुरंत इसको बैक के लिए अप्लाई कर दो। अभी देखो जिसका ब्लैंक है वो तो मत करे, वो तो नहीं करे, क्योंकि वो अपना नंबर देखे पहले, उसके बाद ही करे, ठीक। और जिनके नंबर चौबीस आए हैं सत्तर में से, वह बैक के लिए अप्लाई कर दे। अभी बैक के लिए अप्लाई करेंगे, उनके जनवरी फरवरी दो हज़ार बाईस में एग्जाम हो जाएंगे, ठीक है। तो जल्दी ही सब निपट जाएगा, ये अच्छा रहेगा। और जिनके असाइनमेंट बैक है वह भी अभी अप्लाई कर दिया, उनके दिसंबर बीस दिसंबर के बाद चौबीस या पच्चीस दिसंबर से उनके असाइनमेंट स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम आती तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं कोई ना कोई solution ले आऊँगा। और बाकी चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। Thank you so much.